अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, zaikedar recipe में आप सबका स्वागत है। वैसे तो सेवई आपने बहुत खाई होंगी, शीर खुरमा बनाकर, सूखी सेवई बनाकर, लेकिन आज मैं बनाने वाली हूँ अंडे वाली सेवई। आइए देखते हैं किस तरीके से बनाया जाता है। सबसे पहले हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद हम डालेंगे दो हरी मिर्ची, दो बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को हम नरम होने तक के पकाएंगे। देखिए प्याज नरम हो चुकी है। अभी हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर और इसमें डालेंगे पाव चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और डालेंगे आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच garam masala powder, पाव चम्मच हल्दी। अब इन सारी चीज़ को हम अच्छे से पकाएंगे। देखिए मसाला अच्छे से पक चुका है, टमाटर भी गल चुके हैं। अभी मैं इसमें थोड़ी सी कोतमीर डाल दूंगी। अभी हम इसमें डालेंगे एक गिलास पानी और डालेंगे नमक स्वाद के हिसाब से। अभी हम पानी को उबाल आने देंगे। देखिए पानी में उबाल आ चुका है। अभी हम इसमें डालेंगे थोड़े से पुदीने के पत्ते। इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है पुदीने से। अभी हम इसको दो मिनट के लिए और पकाएंगे। देखिए पुदीना डालने के बाद ये दो मिनट तक के पक चुका है। अभी हम इसमें सेवई डाल देंगे। देखिए मैंने दो सौ ग्राम की सेवई की पैकेट ली हूँ और ये भुनी हुई सेवई नहीं है, वाइट सेवई है। अभी हम इसको पानी में डाल देंगे और इसको अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए सेवई को मैंने अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। अभी हम इसके ऊपर डालेंगे अंडा। दो अंडे डाल रही हूँ मैं। अभी इसके ऊपर ढक्कन ढककर हम पाँच छः मिनट के लिए इसको पकने देंगे। देखिए पाँच छः मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको चेक करेंगे। देखिए अंडा और सेवई दोनों पक चुके हैं। अभी हम गैस को बंद कर देंगे। देखिए माशाल्लाह अंडे वाली सेवई बनकर तैयार हो चुकी है। वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताना अंडे वाली सेवई कैसे बनी। अल्लाह हाफिज़।